नमस्कार साथियों, मैं Atul Bharat और आज आपके सामने हम फिर से आ गए हैं और हम विज्ञान की जो क्लास सेवन्थ है उसका जो फर्स्ट चैप्टर है पादपों में पोषण, उसका सेकंड पार्ट जो हमारा अधूरा रह गया था, ये जो चैप्टर है इसको आज हम पूरा करने वाले हैं। और इसका जो फर्स्ट जो चैप्टर है, जो इस चैप्टर का जो फर्स्ट पार्ट है उसका जो उसकी वीडियो का जो लिंक है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, आप देख सकते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि हमसे जुड़ी हुई विज्ञान, भूगोल, हिंदी की सारी वीडियोस आप तक मिल सकें। तो अभी हमने पादपों में पोषण पढ़ा था और उसमें हमने क्या पढ़ा था कि स्वपोषी क्या होते हैं, विषमपोषी क्या होते हैं, परजीवी क्या होते हैं, परपोषी क्या होते हैं, है ना। अभी हम सबने ये पढ़ा था। और मृतपोषी या जो क्या कहते हैं, जैसे आप यहाँ पे देखते हैं मृत जीवी जो होते हैं, जो दूसरे के ऊपर जीवित रहते हैं, जो मरी हुई चीज़ों पर जीवित रहते हैं या जो मरने वाली होती है, उसके बारे में हमने पढ़ा था। तो अभी हमने यहाँ तक पढ़ा था और भूजो ये बोल रहा था कि याद है उसको कि उसके दादा ने बताया था कि एक बार उनकी गेहूं की फसल कवक द्वारा नष्ट हो गई थी। वह जानना चाहता है कि क्या कवक रोग कारक भी होते हैं, मतलब कवक के कारण रोग भी हो जाते हैं। पहले ने बताया कि यीस्ट एवं छत्रक जैसे अनेक कवक उपयोगी भी हैं। जैसे जो कवक होते हैं, जैसे छत्रक मतलब मशरूम वगैरह, परंतु कुछ कवक पादपों, जंतुओं एवं मनुष्यों में रोग उत्पन्न करते हैं। कुछ कवकों का उपयोग औषधि के रूप में भी होता है। तो अभी आपको पता लग गया कि रोग भी उत्पन्न करते हैं और औषधि के रूप में भी उनका काम होता है। कुछ जीव एक दूसरे के साथ रहते हैं तथा अपना आवास एवं पोषक तत्व एक दूसरे के साथ बांटते हैं। इसे सहजीवी संबंध कहते हैं। उदाहरणतः कुछ कवक वृक्षों की जड़ में रहते हैं। वृक्ष कवक को पोषण प्रदान करते हैं। देखिए, वृक्ष कवक को पोषण प्रदान करते हैं, बदले में उन्हें जल एवं पोषकों के अवशोषण में सहायता मिलती है। वृक्ष के लिए इस संबंध का विशेष महत्व है। लाइकेन कहे जाने वाले कुछ जीवों में दो भागीदार होते हैं। इनमें से एक शैवाल होता है तथा दूसरा कवक। शैवाल में क्लोरोफिल उपस्थित होता है जबकि कवक में क्लोरोफिल नहीं होता। कवक शैवाल को रहने का स्थान देता है, जल एवं पोषक तत्व भी देता है, उपलब्ध कराता है तथा बदले में शैवाल प्रकाश संश्लेषण द्वारा संश्लेषित खाद्य कवक को देता है। तो भी आपने यहाँ पे देखा कि सहसंबंधी जो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं वो जीव भी होते हैं। मृदा में पोषकों, अभी आपको याद रखना है कि पादपों में हम पोषण, खाना बनाने का जो कार्य है उसके बारे में पढ़ रहे हैं, तो हमें अपना फोकस उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए पढ़ना है, तो हमें हर चीज़ को समझ में आएगा कि कौन सी चीज़ कितनी महत्वपूर्ण है।
मृदा में पोषकों के पुनः पूर्ति किस प्रकार होती है? ठीक है, अब मृदा की बारी आ गई। मृदा के अंदर भी पोषक। क्या आपने किसानों को अपने खेतों में अथवा माली को बगीचे में लॉन एवं गमलों में खाद तथा उर्वरक डालते देखा है? क्या आप जानते हैं कि वह इन्हें मृदा में क्यों मिलाते हैं? आप पढ़ चुके हैं कि पादप मृदा से खनिज पोषक तत्व अवशोषित करते हैं, अतः मृदा में इनकी मात्रा लगातार कम होती जाती है। अब जैसे कि अगर आप अपने फ्रिज में से कोई चीज़ ले लोगे तो उस फ्रिज में तो वो चीज़ कम हो जाएगी, है ना? तो उस फ्रिज में वापस हमें वो चीज़ डालनी पड़ेगी। इसलिए उर्वरक और एवं खाद में नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस जैसे पोषक होते हैं। पादपों द्वारा लगातार उपयोग किए जाने के कारण मृदा में उनकी मात्रा धीरे धीरे कम होती जाती है। इसलिए उनके अंदर मृदा को इन पोषक तत्वों से समृद्ध करने के लिए भूमि में उर्वरक तथा खाद्य मिलाने की आवश्यकता होती है। यदि हम पादप के पोषण की आवश्यकता के बारे में ज्ञान हो तो हम न केवल पादपों को उगा सकते हैं बल्कि उन्हें स्वस्थ भी रख सकते हैं। अगर हमें पता हो कि पौधे को क्या-क्या चाहिए, किस मात्रा में चाहिए, तो हम उनको उगा भी सकते हैं, उनका उनको ध्यान, उनको ठीक ठाक भी रख सकते हैं। जैसे बहुत लोगों ने अपने घरों में गेंदे का फूल और भी बहुत सारे फूल या फल उगा रखे होंगे। पादपों को प्रोटीन बनाने के लिए सामान्यतः नाइट्रोजन की अधिक आवश्यकता होती है। फसल कटाई के बाद मृदा में नाइट्रोजन की कमी हो जाती है। यद्यपि वायु में नाइट्रोजन गैस प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होती है, परंतु पादप इसका उपयोग उस प्रकार करने में असमर्थ होते हैं जैसे वे कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं। पौधे नाइट्रोजन को विलेय रूप में ही अवशोषित कर सकते हैं। कुछ जीवाणु जो राइजोबियम कहलाते हैं वायुमंडलीय नाइट्रोजन को विलेय पदार्थों में परिवर्तित कर देते हैं, परंतु राइजोबियम अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते। ये चना, मटर, मूंग, सेम तथा अन्य फलीदार पादपों की जड़ों में रहते हैं तथा उन्हें नाइट्रोजन की आपूर्ति करते हैं। अब आपको पता लगा कि राइजोबियम जो है वह जो है इन चना, मटर, मूंग, सेम इन सब की फसलों की जड़ों में रहते हैं और इनको नाइट्रोजन की आपूर्ति करते हैं, जीवाणु होते हैं। अधिकतर दालें फलीदार पादपों से प्राप्त होती हैं। इसके बदले पादप राइजोबियम जीवाणु को आवास एवं खाद्य प्रदान करते हैं। आपको समझ में आया कि राइज ये परजीवी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है, इनका इनका सह संबंध है एक दूसरे के, परजीवी नहीं है, सॉरी सहजीवी है, इनका एक दूसरे के साथ संबंध है, सह संबंध है, ये एक दूसरे के ऊपर निर्भर करते हैं। वो उनको नाइट्रोजन की आपूर्ति करता है तो वो उनको खाना देता है पौधा उन जीवाणुओं को, अतः उनमें सहजीवी संबंध होता है। इस संबंध का किसानों के लिए विशेष महत्व है। दालों की फसलों के लिए उन्हें मृदा में नाइट्रोजन उर्वरक देने की आवश्यकता नहीं पड़ती। यही नहीं, दाल की फसल उगाने के बाद अगली फसल के लिए भी सामान्यतः उर्वरकों की आवश्यकता नहीं रहती। देखिए अब आपको यहाँ पे चीज़ें समझ में आई होंगी कि उनको ज़रूरत ही नहीं पड़ती नाइट्रोजन उर्वरक की, क्योंकि वो जो राइ जो हमने यहाँ पे राइबोजियम पढ़ा, राइजोबियम जो हमने पढ़ा, ये वो काम कर देता है। इस अध्याय में आपने पढ़ा कि अधिकतर पादप स्वपोषी होते हैं, बहुत कम ही पादप अन्य पोषण प्रणाली अपनाते हैं, जैसे कि परजीवी एवं मृतजीवी। परजीवी एवं मृतजीवी दूसरे पादपों से पोषण प्राप्त करते हैं। सभी प्राणी अपने भोजन के लिए पादप तथा अन्य प्राणियों पर निर्भर रहते हैं, अतः उन्हें विषमपोषी के रूप में सामूहीकृत किया गया है। क्या हम कह सकते हैं कि कीट भक्षी पौधे आंशिक विषमपोषी हैं? तो यहाँ पे कुछ चीज़ें भी हमें समझ में आ गई हैं। ये प्रश्न है, विषमपोषी आंशिक रूप से मान सकते हैं कि भाई उनको भी खाते हैं तो कुछ चीज़ें तो वो वहाँ से भी पूरी करते ही हैं, लेकिन कुछ डायरेक्टली जब वो पैदा होते हैं कीट भक्षी पौधे तो वो खुद से ही उगते हैं, मतलब डायरेक्ट प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ही उगते हैं, तो आंशिक रूप से तो कह ही सकते हैं। प्रमुख शब्द यहाँ पे आ गया है, स्वपोषी है, क्लोरोफिल है, विषमपोषी है, परपोषी है, कीट भक्षी है, पादप है, पोषक, परजीवी, प्रकाश संश्लेषण, मृतजीवी, रंध्र, सहजीवी संबंध और कवक। आपको ये याद रखने हैं, उनके बारे में आपको चैप्टर से अच्छे से पढ़ लेना है। आपने क्या सीखा? सभी जीवों को खाद्य की आवश्यकता होती है, जिसका उपयोग वे अपनी वृद्धि एवं शरीर के रखरखाव के लिए तथा आवश्यक ऊर्जा प्राप्ति के लिए करते हैं। हरे पादप प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम द्वारा अपना खाद्य स्वयं संश्लेषित करते हैं। हरे पादप कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं खनिज जैसे सरल रासायनिक पदार्थों का उपयोग खाद्य संश्लेषण के लिए करते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल एवं सूर्य का प्रकाश अनिवार्य रूप से आवश्यक है। कार्बोहाइड्रेट जैसे जटिल रासायनिक पदार्थ प्रकाश संश्लेषण के उत्पाद हैं। प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम में क्लोरोफिल की सहायता से पत्तियों द्वारा सौर ऊर्जा का संचयन किया जाता है। अब आपको ये समझ में आएगी, देखिए हमने ना ये हम शॉर्ट में पढ़ रहे हैं, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि सभी जीवों को खाद्य की आवश्यकता होती है, अपनी वृद्धि के लिए, रखरखाव के लिए ऊर्जा की प्राप्ति होती है। हर पादप में प्रकाश संश्लेषण का प्रक्रम होता है जिससे वह खाद्य अपना खाद्य स्वयं संश्लेषित करता है। पादप को कार्बन डाइऑक्साइड, जल, खनिज जैसे सरल रासायनिक पदार्थों की आवश्यकता होती है। प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल एवं सूर्य का प्रकाश अनिवार्य रूप से आवश्यक है। कार्बोहाइड्रेट जैसे जटिल रासायनिक पदार्थ प्रकाश संश्लेषण के उत्पाद हैं।
मतलब प्रकाश संश्लेषण के बाद जो उगता है, जो पैदा होता है, वो कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन भी है, ऑक्सीजन निर्मुक्त हो जाती है। प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम में क्लोरोफिल की सहायता से पत्तियों द्वारा और सौर ऊर्जा के संचयन किया जाता है। प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन उत्पादित होती है। इस ऑक्सीजन का उपयोग सभी जीवों द्वारा उनकी उत्तरजीविता के लिए किया जाता है। कवक अपना पोषण मृत एवं अपघटित जैव पदार्थों से प्राप्त करते हैं। ये मृत जीवी कहलाते हैं। अमरबेल जैसे पादप परजीवी कहलाते हैं जो दूसरे पर निर्भर है। वे परपोषी पादप से अपना भर, अपना भोजन प्राप्त करते हैं। कुछ पादप एवं अन्य सभी जीव अपने पोषण हेतु दूसरे जीवों पर निर्भर होते हैं, अतः वह विषमपोषी कहलाते हैं। तो अब यहाँ पे अभ्यास के प्रश्न आ गए हैं। अभ्यास के प्रश्नों के लिए हम प्रयास करते हैं कि आपके लिए एक दूसरी नई वीडियो बना लें, ताकि आप इनको अच्छे से आप क्या कहते हैं, वो कर सकें, हेल्प कर सकें, आपके लिए हेल्प हो सके बहुत अच्छे से। तो हम इसके लिए नेक्स्ट वीडियो में इनके सारे प्रश्न आपके लिए जल्दी से लेके आते हैं, ताकि आपको पढ़ने में मज़ा आए। हम इस तरीके से वीडियो के इस प्रश्न के उत्तर लेके आएंगे कि आप उनको पॉज करके लिख भी सकते हैं, ठीक है। तो आप हमसे जुड़े रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ताकि आपको हमसे जुड़ी हुई वीडियो मिलती रहे। आप घर में रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।